आप सभी के स्वागत बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर एक शानदार केमिकल स्टॉक के बारे में, जिसमें बढ़िया तरीके से आज 10 परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। और आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, इस कंपनी का जो अंडरवैल्यूड परफॉर्मेंस है वो अभी सुधरते नजर आ रहा है। अंडरवैल्यूड बोलते तो आपको कहूँगा दोस्तों, जो इसकी इंटरेस्टिंग वैल्यू होती है उससे भी सस्ते दाम पर स्टॉक मिल रहा है। और दूसरी बात देखेंगे तो यहाँ पर चार सौ रुपये के ऊपर चलने वाला स्टॉक दोस्तों अभी फिलहाल आपको मात्र आपको बताना चाहूँगा दो सौ बीस रुपये के दाम पर अवेलेबल है। तो इस स्टॉक में वैल्यू बहुत अच्छी है और मैं आपको कहूँगा इसमें इंडिया के दो बड़े दिग्गज इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्ट कर कर बैठे दोस्तों, तो कोई ना कोई खास बात होगी, इसलिए तो उन्होंने करोड़ों का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। और आपको बताना चाहूँगा यही खास है बात दोस्तों कि इस कंपनी का यहाँ पर परफॉर्मेंस बहुत तेज़ी से अभी इंप्रूव होने वाला है। स्मॉल कैप की कंपनी है, तेज़ी बहुत फटाफट रहेगी दोस्तों और ये स्टॉक आपको बड़े तरीके से रिटर्न भी कमा के देगा। हम बात करें दोस्तों Rain Industries के बारे में, आप सभी जानते हो कि जब ये स्टॉक डेढ़ सौ के करीब चलता था तब भी हमने डिस्कस किया था और अभी भी कहूँगा कि इस कंपनी में वैल्यू अवेलेबल अभी भी बाकी है, तो ज़रूर फ़ायदा उठाना दोस्तों। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं गजब की तेज़ी दस परसेंट के ऊपर की बीस रुपये पर शेयर पर बेनिफिट इस स्टॉक ने कमा दिया दोस्तों। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूर्व के स्टॉक आ चुका है दोस्तों दो सौ बीस रुपये पर। Rain Industries का परफॉर्मेंस इसलिए सुधर रहा है क्योंकि मैं आपको बताना चाहूँगा इसका बिजनेस मॉडल। ये कंपनी दोस्तों इंडिया में बहुत बड़ा वेटेज रखती है टार और अलग अलग केमिकल के बारे में। आपको बताना चाहूँगा जो टायर बनते हैं दोस्तों, टायर में जो यहाँ पर ब्लैक कलर का टार होता है, कार्बन जो होता है, वो सबसे अच्छे तरीके से बनाने का जो काम होगा तो मैं आपको कहूँगा वो Rain Industries करती है। और एक बड़ी बात जो मैं आपको बताते रहता हूँ हर वक्त कि पी रेशो देखिए, इसका वैल्यूएशन दोस्तों यहाँ पर इसका पी रेशो मात्र आपको इलेवन का नजर आएगा। आप जाकर किसी भी केमिकल इंडस्ट्री का जाकर अभी पी चेक करना है, पी रेशो आपको पता चल जाएगा। एक तो दोस्तों इस कंपनी में कम पैसे इन्वेस्ट करने के बाद आपको ज़्यादा रिटर्न मिलने वाले हैं। और यहाँ पर आप खुद भी देख सकते हैं एक साल में इस स्टॉक ने आपको multi bagger return already provide किए हैं। मल्टी बैगर बोलते तो सौ परसेंट से ज़्यादा रिटर्न तो इसने दे दिए है, एक सौ सत्ताईस परसेंट का रिटर्न। और यहाँ पर जैसे मैंने कहा दोस्तों कि स्टॉक देखिए कहाँ पर चलता था, पाँच सौ रुपये के करीब। यहाँ पर मैं आपको दिखाना भी चाहूँगा खास कर कर यहाँ पर आप खुद देखकर भी समझ सकते हैं, चार सौ साढ़े चार सौ के ऊपर पाँच सौ रुपये के करीब हम राउंड फिगर बोल सकते हैं। अभी दोस्तों इसमें अभी गजब की तेज़ी बनेगी और ये स्टॉक अपना सब जो यहाँ पर पहला परफॉर्मेंस था वो तोड़कर दोस्तों आगे परफॉर्म करेगा और रिटर्न भी कमा के देगा। अब मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें बड़े निवेशक कौन है और किसका स्टेक इस कंपनी में देखने को मिलता है। अब दोस्तों प्रमोटर के पास तो बढ़िया तरीके स्टेक है, वो तो आप सभी जानते हैं, हमने बहुत बार डिस्कस किया है। अब देखिए मैं आपको पहले बताना चाहूँगा डॉली खन्ना दोस्तों, उनके पास देखेंगे तो छियानवे करोड़ का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट अवेलेबल है Rain Industries में और करोड़ों क्वांटिटी उन्होंने खरीद कर रखी है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए मोहिश यहाँ पर पैबरिया जो नाम है दोस्तों इनका, इनके पास भी देखेंगे तो आपको कहूँगा 645 करोड़ का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है उन्होंने, अच्छा खासा स्टेक है। और आपको बताना चाहूँगा ये वॉरेन बफेट को बहुत फॉलो करते हैं, आप कभी इनके बारे में स्टडी करना। तो मैं आपको बताना भी चाहूँगा, मैंने यहाँ पर पढ़ा भी इनके बारे में, तो इन्होंने बहुत सी चीज़ें डिस्कस की थी। इन्होंने जो अपनी जर्नी स्टार्ट की थी दोस्तों, यहाँ पर जो पूरा वीडियो देख रहे होंगे उनको नॉलेज में इंप्रूवमेंट हो जाएगी। क्या करना दोस्तों, आप भी इंटरेस्ट दिखाना चाहेंगे तो वॉरेन बफेट के जो लेटर आते हैं एनुअल जनरल मीटिंग के, हर साल आते हैं, वो लेटर पढ़ना अभी तक उन्होंने दोस्तों ये लेटर पढ़ पढ़ कर ही इतने बड़े निवेशक बने हैं और इतना बड़ा पैसा उन्होंने कमाया है। मैं आपको ये चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि आपके नॉलेज में कोई इंप्रूवमेंट हो और आप कुछ समझ सके बोलकर। यहाँ पर जो पैबरिया है दोस्तों बहुत अच्छे और बड़े इन्वेस्टर है, उन्होंने बहुत से यहाँ पर इंडस्ट्री भी बेरिंग से रिलेटेड इनकी इंडस्ट्री भी अवेलेबल है, आप जाकर देख भी सकते हैं, औरंगाबाद में अवेलेबल है। यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों और कुछ यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज़ों के बारे में, ये तो एडिशनल चीज़ें मैंने बता दी है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे थोड़ा, यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कंपनी के और डिटेल के बारे में। जैसे यहाँ पर हम बैलेंस शीट की बात करें दोस्तों तो इसकी बैलेंस शीट में थोड़ी यहाँ पर इंप्रूवमेंट हमें तेज़ी से देखने को मिली है। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा करोड़ों का यहाँ पर रिजर्व बढ़ रहा है दोस्तों इस कंपनी का, और रिजर्व में इंप्रूवमेंट बोले तो क्या है कि कंपनी का बिजनेस परफॉर्म कर रहा है। दोस्तों यहाँ पर हम जैसे कुछ और भी चीज़ों पर फोकस करें तो मैं आपको कहूँगा इसका जो कर्जा होता है, बोरोइंग जो होती है वो भी हमें देखना पड़ेगी। कंपनी की देखिए पिछले बार कितनी थी, 269 करोड़ का जो कर्जा था वो कम करके दोस्तों 52 करोड़ रख लिया है खाली, इतना कम कर्जा कर दिया है बोले तो कंपनी में इंप्रूवमेंट दबाकर हो रही है और हम कह सकते हैं कि बढ़िया तरीके स्टॉक परफॉर्म भी करेगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम जैसे प्रमोटर का स्टेक देखें तो 41% उनके पास है, फॉरेन निवेशक के पास 13% का स्टेक, डीआईएस के पास 0.91% का स्टेक, प्रमोटर तो हम जानते हैं पब्लिक के पास 44% का स्टेक। अब यहाँ पर आ जाते दोस्तों और यहाँ पर हम देखेंगे इसके कंपैरिजन के बारे में। अदर कोई कंपनी आपको नज़र नहीं आएगी क्योंकि Rain Industries अकेले ऐसी कंपनी दोस्तों जिसके पास अपना बिजनेस का सबसे अच्छा एडवांटेज है जो मैंने आपको बताया है। अब दोस्तों यहाँ पर हम जैसे देखें तो कंपनी का मार्केट कैप भी अच्छा है, स्मॉल कैप की कंपनी है, seven thousand three hundred ninety six crore का कंपनी का मार्केट कैप। और दोस्तों जैसे यहाँ पर हम इसके जो कर्जे की बात करें तो अभी खाली 52 करोड़ का, कितना 52 करोड़ का इसके पास यहाँ पर कर्जा बाकी है। और इसका यहाँ पर हम जैसे देखें अर्निंग पर शेयर थोड़ा यहाँ पर हमें उसके हिसाब से दोस्तों कम से कम मैं आपको कहूँगा कि 5 के ऊपर दिखना चाहिए तो थोड़ा यहाँ पर अच्छा रहेगा। और जैसे यहाँ पर हम प्रॉफिट और सेल्स की बात करें तो अभी भी इसमें इंप्रूवमेंट होनी बाकी है, इसलिए कहूँगा दोस्तों कि आप सभी चीज़ें देखकर डिसीजन लीजिए। यहाँ पर क्या होता है, लालच में आकर बहुत से इन्वेस्टर इन्वेस्टर तो कर लेते हैं, बट उन्हें पता भी होना चाहिए कि आपके पास पैशन हो तो आप यहाँ पर खरीदारी कर सकते हैं। कंपनी इंप्रूवमेंट करने के लिए तैयार है, बट आपको भी टाइम देना पड़ेगा तब पैसे मिलेंगे। क्या होता है अभी तक देखिए जो इन्वेस्टर डेढ़ सौ, सौ रुपये के करीब से खरीद कर बैठे उनको आज रिटर्न मिल रहे दोस्तों। और आपको कहूँगा ऐसे ही आप आज खरीदेंगे, कुछ दिन यहाँ पर होल्ड करेंगे, एक महीना दो महीने, तब आपको जाकर रिटर्न मिलेंगे। अब यहाँ पर खुद देख भी सकते हैं, इसमें डिलीवरी का परसेंटेज देखेंगे तो यहाँ पर हमें fifty seven lakhs forty eight thousand nine hundred eighty one quantity उठाए वाली देखने को मिलेगी। और स्टॉक ने दोस्तों आज ही Rain Industries ने 50 हाई टच को कर लिया है, ज़बरदस्त तरीके से परफॉर्मेंस देखने को मिला इस कंपनी में। और मैं आपको कहूँगा एक भी इस कंपनी का कोई यहाँ पर शेयर जो होता है दोस्तों गिरवी देखने नहीं मिलता। ये सबसे अच्छी बात होती है किसी कंपनी का शेयर गिरवी हो तो कंपनी के लिए थोड़ा यहाँ पर पैनिक सिचुएशन क्रिएट होती है और इन्वेस्टर के लिए भी। तो यहाँ पर आप सभी डिटेल्स समझ रहे होंगे दोस्तों Rain Industries के बारे में। और इसके जो नेक्स्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो मुझे लगता है दोस्तों कि स्टॉक काफ़ी अच्छा आपको रिटर्न देने की एबिलिटी रखता है। ज़रूर यहाँ पर आप सोच सकते हैं इसके बारे में। Thank you so much दोस्तों।